Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष रखा जा रहा है। यह सीरीज नंबर छियासी है। एंड दोस्तों, billiards, snookers एंड golf से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में रखा जा रहा है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस से प्रीवियस ईयर एमसीक्यू सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे billiards के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है कि माइकल फरेरा का नाम किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो किससे जुड़ा हुआ है? Billiards से। दोस्तों, द बॉम्बे टाइगर के उपनाम से मशहूर माइकल फरेरा भारतीय billiards खिलाड़ी हैं। कहाँ के हैं? भारत के। कि कौन सा खिलाड़ी है? Billiards खिलाड़ी। अब किसके नाम से मशहूर है? The Bombay tiger. और यह तीन बार गैर पेशेवर विश्व चैंपियन रह चुके हैं। ठीक है। एंड दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस में विश्व एमेच्योर billiards चैंपियनशिप जीतने वाला पहला भारतीय खिलाड़ी कौन बना? तो कौन बना? Wilson Jones. Wilson Jones वर्ष उन्नीस में विश्व एमेच्योर billiards चैंपियनशिप जीतने वाला विल्सन जोन्स पहले भारतीय खिलाड़ी बने। ठीक है दोस्तों, जैसा कि जो billiards होता है यह एक आयताकार मेज पे खेला जाता है। इसकी मेज की लंबाई एंड चौड़ाई एंड ऊंचाई, लंबाई तीन दशमलव चार चार मीटर और चौड़ाई एक दशमलव पांच मीटर एंड मोटाई एक मीटर होता है, ऊंचाई एक मीटर होता है। ठीक है। एंड दोस्तों, billiards का बॉल का भार कितना होता है? तीन ग्राम होता है। कितना होता है? तीन ग्राम। और billiards में तीन गेंद होते हैं। कौन कौन से? सफेद, लाल और धब्बेदार सफेद। उसमें से लाल जो होता है उसको क्यू गेंद बोला जाता है। ठीक है, उसको क्यू गेंद बोला जाता है।
एंड दोस्तों इसमें तो तीन गेंद होते हैं, बट स्नूकर में 22 गेंद होता है। स्नूकर में कितनी गेंद होते हैं? 22 गेंद होते हैं, जिसमें से 15 लाल कलर के होते हैं और एक सफेद गेंद होता है जिसको उसमें क्यू गेंद बोला जाता है। स्नूकर में सफेद गेंद को क्यू गेंद बोला जाता है, जबकि billiards में लाल गेंद को क्यू गेंद बोला जाता है, बोला जाता है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों स्नूकर में 22 गेंद होते हैं, 15 लाल, एक सफेद क्यू गेंद एंड 6 रंगीन होते हैं, ठीक है। एंड हमारे billiards में कितना होता है? तीन गेंद, सफेद, लाल, धब्बेदार सफेद और लाल कलर का क्यू गेंद होता है। जो लाल होता है क्यू गेंद होता है billiards में। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सही मिलान करना है। एक तरफ है बैडमिंटन, तैराकी, billiards, लॉन टेनिस, दूसरी तरफ है आरती शाह, सुभाष अग्रवाल, सैयद मोदी, पीटर फ्लेमिंग। तो हम देखते हैं बैडमिंटन खिलाड़ी कौन है इसमें, तो सैयद मोदी जो है बैडमिंटन से रिलेटेड है, ए का थ्री हो जाएगा। एंड दूसरा है तैराकी, तैराकी से रिलेटेड कौन है? आरती शाह, ठीक है, बी का वन हो जाएगा। सी है billiards, billiards से कौन रिलेटेड है? सुभाष अग्रवाल। एंड डी है लॉन टेनिस, लॉन टेनिस से कौन रिलेटेड है? पीटर फ्लेमिंग। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यू किस खेल से संबंधित है? तो क्यू किस खेल से संबंधित है? Billiards से, ठीक है। क्यू किस से संबंधित है? Billiards से। दोस्तों यह billiards बाल को ढकेलने में इस्तेमाल की जाने वाली एक छड़ी है, यानी स्टिक है, उसी को क्यू बोला जाता है। तो अन्य किन किन शब्दावलियों का प्रयोग किया जाता है billiards में, जैसे कि क्यू, जिगर, पाट, स्क्रेच, केजन, इन ऑफ आदि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं golf से आए हुए प्रश्नों की। तो दोस्तों प्रश्न है, कैडी शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो कैडी शब्द किससे जुड़ा हुआ है? Golf से। ध्यान रखिएगा, क्यू शब्द है billiards से, उसकी छड़ी को बोला जाता है, एंड कैडी शब्द जो है वो golf से जुड़ा हुआ है। Golf में कैडी एक व्यक्ति होता है जो खिलाड़ी का बैग लेकर के और golf स्टिक जो क्लब होता है उसको उठा करके golf कोर्स में खिलाड़ी के साथ साथ चलता है, एक सहयोगी होता है, उसी को कैडी बोला जाता है। एंड दोस्तों और बहुत सारे शब्दावलियों का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि bogey, caddie, hole, putting, the green, foursome, tee put, stimmy and tee off. Next question है, कि टी ऑफ शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो किससे जुड़ा हुआ है? Golf से। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, टी ऑफ शब्द Golf से जुड़ा हुआ है। Golf बॉल को टी यानी टी मतलब जिस स्थान पर बॉल रखी जाती है उसी स्थान को टी बोला जाता है। यानी कि Golf, Golf में बॉल को टी यानी जिस स्थान पर बॉल रखी जाती है वहां से हिट करना टी ऑफ कहलाता है। इसका प्रयोग प्रत्येक होल के पहले स्ट्रोक के लिए किया जाता है, प्रत्येक होल के पहले स्ट्रोक के लिए किया जाता है। जैसे कि दोस्तों Golf में क्या होता है, एक होल होता है, उसी में आपको गोल करना होता है। जैसे कि Golf के जो होल होता है, छेद होता है, उसका व्यास चार दशमलव पाँच जीरो इंच होता है, ठीक है। एंड दोस्तों Golf के बाल का भार जो होता है वो कितना होता है, एक दशमलव पांच औंस होता है। Golf के बाल का भार एक दशमलव पांच औंस होता है, ठीक है। नेक्स्ट है राइडर कप किस खेल से रिलेटेड है? तो राइडर कप का संबंध किससे है? Golf से है। यह यूरोप तथा अमेरिका की टीमों के मध्य दो वर्षों में एक बार खेला जाने वाला प्रतियोगिता है, ठीक है। कितने वर्षों में खेला जाता है? यूरोप और अमेरिका के बीच के टीमों के मध्य दो वर्षों में एक बार खेला जाता है, दो वर्ष के अंतराल पर खेला जाता है। इसको ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि राइडर कप किसके किसके मध्य खेला जाता है, तो यूरोप और अमेरिका के मध्य टीमों के मध्य। और कितने वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है, तो दो वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है। एंड दोस्तों बयालीसवें राइडर कप का आयोजन 28 से 30 सितंबर 2018 के मध्य फ्रांस में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के विजय सिंह Golf की एक बड़ी चैंपियनशिप को जीतकर प्रसिद्ध हुए, वो कहाँ के रहने वाले हैं? तो फिजी के। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। यानी कि भारतीय मूल के विजय सिंह Golf के एक प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, वे फिजी के रहने वाले हैं। इनका जन्म 22 फरवरी उन्नीस को लाउटोका फिजी में हुआ था। इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ बयासी से पेशेवर Golf खेलना प्रारंभ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइगर वुड्स किस खेल के पेशेवर खिलाड़ी हैं? तो टाइगर वुड्स किस खेल के पेशेवर खिलाड़ी हैं? Golf के। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, ठीक है। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोनीता लाल संबंधित हैं। नोनीता लाल किससे संबंधित हैं? Golf से ही संबंधित है। तो दोस्तों ये था billiards and golf से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आए हुए थे उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे।
एंड दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए बने रहिए मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए एंड एमसीक्यूज भी पढ़ने के लिए, दोनों साथ साथ चल रहा है। एंड दोस्तों, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अप-, अपडेट आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।